आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर दोनों प्रमुख पार्टियाँ अपनी अपनी रणनीति बनाने में जुट गई है। जहाँ एक और बीजेपी वर्तमान कांग्रेस सरकार की खामियाँ गिनाने में लगी है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस पार्टी अपने कार्यकाल में किए गए विकास कार्यों को लेकर जनता के सामने जाने की तैयारी में है। ग्रैंड ACN news लगातार कांग्रेस के वरिष्ठ पदाधिकारियों से मिलकर वर्तमान समय में किए गए विकास कार्यों के बारे में जानने की कोशिश कर रही है। इसी कड़ी में प्रोफेशनल कांग्रेस के वैशाली नगर उपाध्यक्ष आरिफ खान से ग्रैंड ACN news की टीम ने खास बातचीत की, जिसमें उन्होंने वर्तमान सरकार के विकास कार्यों को कुछ इस प्रकार से बयां किया।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं ACN news, हमारे खास कार्यक्रम सत्ता तेईस की में। आज हमारे साथ है प्रोफेशनल कांग्रेस में वैशाली नगर से उपाध्यक्ष है आरिफ खान। ये हमें बताएँगे कि विगत साढ़े चार वर्षों में राज्य शासन की किस प्रकार की उपलब्धियाँ रही हैं। मिलते हैं आरिफ खान जी से। तो सबसे पहले तो आपको हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे न्योता देने के लिए।
जी सर, आप ये बताएँगे कि साढ़े चार साल में शासन की किस प्रकार की योजनाएँ रही हैं जो आम जनता को जिससे बहुत अधिक लाभ पहुँचा है, किस प्रकार देखते हैं?
योजनाओं की अगर आप बात करें तो आपके पास एक पिटारा है बहुत बड़ा सा सरकार की योजनाओं का। सर्वांगीण विकास की अगर हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ में तो ये आपको प्रत्यक्ष रूप से देखने को मिल जाता है, क्योंकि हर एक वर्ग, चाहे वो एक किसान वर्ग की बात करें, युवाओं की बात करें, महिलाओं की बात करें, बच्चों की बात करें, शिक्षा की बात करें, स्वास्थ्य की बात करें, उद्योगों की बात करते हैं, रोज़गार की बात करते हैं, हर एक जगह पर प्रदेश सरकार ने बेहतरीन काम किया हुआ है। इसका नज़ारा आपको देखने को मिलेगा प्रदेश में जाकर। अगर आप जनता से बात करेंगे, लोगों से मिलकर बात करेंगे तो आपको सारी चीज़ें मालूम चलेंगी। किसानों की बात करें तो आपने जब हमारी सरकार बनी 2018 के वक्त में, तो हमने वादा किया था कि हम सरकार बनने के कुछ दिनों के अंदर में, 10 दिन के अंदर अंदर में कर्जा माफ़ कर देंगे। लेकिन हुआ क्या, मात्र दो घंटे के अंदर पे 18 लाख किसानों का 9000 करोड़ रुपए कर्ज माफ़ कर दिया गया। तो अपने आप में ये उपलब्धि और ये शुरुआत थी वहाँ से, और जैसे हमने वादे किए थे वो वादे की शुरुआत हमने वहीं से कर दी थी कि जो हम समय मांग रहे हैं या समय की बात करें हैं, उससे कम समय पर ही हम चीज़ों को प्रोवाइड कर देंगे, आप सभी को बोलेंगे वो करेंगे जो हमने बोला हुआ है। तो इस तरह की हमारी सरकार है। अब बात करते हैं समर्थन मूल्य की, तो हमने कहा था कि 2500 में समर्थन मूल्य हम देंगे, तो किसानों को समर्थन मूल्य दिया गया। 20,102 करोड़ रुपए का भुगतान किया जा चुका है अभी तक राजीव गांधी किसान न्याय योजना के माध्यम से। अब आप इसको इस तरह से देखिएगा कि 2018 में जब हमने घोषणा की कि हम 2500 रुपये का आपको समर्थन मूल्य देने वाले हैं, उसके बाद 2019 में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है केंद्र सरकार की तरफ से कि आप जो कर रहे हैं ठीक है कर लीजिए। क्यों? क्योंकि उस समय चुनाव थे लोकसभा के। लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म होते हैं लोकसभा के, अब उनकी तकलीफ चालू हो जाती है कि ये समर्थन मूल्य दे रहे हैं, जो वादा किया था वो पूरा कर रहे हैं। तो उसी लिए उन्होंने बोला कि अगर आप एक रुपये भी अधिक देते हैं किसानों को तो हम छत्तीसगढ़ प्रदेश से धान नहीं खरीदेंगे। उसी लिए राजीव गांधी किसान न्याय योजना लेकर आई गई, ताकि हमने जो वादा किया था, हमारे मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी ने वादा जो किया था कि हम पच्चीस समर्थन मूल्य देंगे तो वो समर्थन मूल्य इस योजना के माध्यम से दिया गया। आप स्कूलों पे देखें, एक वक्त था कि सरकार, लोगों की अगर आज बात करते थे आप पहले कि अगर आपको नौकरी चाहिए तो सरकारी नौकरी चाहिए, लेकिन शिक्षा चाहिए तो प्राइवेट स्कूलों में चाहिए। क्यों? क्योंकि प्राइवेट स्कूलों के अंदर पे वो एक उच्च शिक्षा दी जाती है, एक बेहतरीन आधुनिक लेबोरेटरी होती है, शिक्षक बेहतरीन होते हैं, एक बहुत अच्छा सा माहौल होता है, टेबल चेयर एसी सब कुछ होता है। लेकिन एक गरीब परिवार या एक किसान का बच्चा ये ख्वाब, किसान एक ख्वाब देखता था कि मेरा बच्चा भी ऐसे स्कूल में पढ़े, लेकिन वो पढ़ नहीं पाता था क्योंकि प्राइवेट स्कूलों की फ़ीस बड़ी महंगी होती थी। अब ये वो दर्द वही समझ पाता है जो व्यक्ति इस चीज़ को महसूस किया होता है। तो उसीलिए हमारे माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने एक बहुत बड़ी सौगात दी है पूरे प्रदेश को, जो कि पूरे देश के लिए एक बेहतरीन मॉडल बन के रखा हुआ है Swami Atmanand English medium school, जहाँ पर बेहतरीन शिक्षा दी जा रही है और उच्च शिक्षा के साथ साथ में बेहतर शिक्षक भी हैं, आधुनिक लैब भी हैं और उनको आगे बढ़ने का मौका अवसर दिया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात कि ग्रामीण क्षेत्र का बच्चा भी आज अंग्रेज़ी में बात कर सकता है। बहुत सारे वीडियोस देखेंगे कि बच्चे जो आदिवासी क्षेत्र में रहते हैं वो बच्चे भी अंग्रेज़ी में बात करें, तो ये उनके लिए, उनके माता पिता के लिए और हमारे लिए एक गर्व की बात है। और इसका रिजल्ट ये रहा कि जब बोर्ड स्कूल, जब बोर्ड एग्ज़ाम होते हैं तो उन स्कूलों से बच्चे जो निकल कर आते हैं वो टॉपर लिस्ट में आते हैं। यानी कि हमने जो वादा किया था सिर्फ बिल्डिंग खड़े नहीं की, बिल्डिंग के अंदर शिक्षा भी दी जा रही है जो उसका असल कार्य है। वहाँ पे युवाओं की बात करें तो आप पूरे देश की अगर बात करें तो आठ प्रतिशत बेरोजगारी दर है, लेकिन chattisgarh में जो बेरोजगारी दर है वो एक प्रतिशत से कम हो चुका है। स्वास्थ्य की अगर हम बात करते हैं तो शायद ही आपने किसी राज्य में देखा होगा कि किसी स्वास्थ्य सहायता के लिए 20 लाख रुपए तक का आर्थिक लाभ सहायता दी जा रही होती है। ऐसा कहीं पर देखने को नहीं मिलता। आपको ये चीज़ें कहाँ देखने को मिली? chattisgarh में देखने कि अगर कोई दुर्लभ बीमारी आपको हो जाती है तो एक व्यक्ति को उस बीमारी के इलाज के लिए 20 लाख रुपए से अधिक का आपको सरकार जो रहेगी वो आपको वहाँ पर खर्च में आपका सहयोग करेगी, आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। और इसका फ़ायदा अभी तक 2360 लोगों ने उठा चुका है। ये आंकड़े थोड़े पुराने हैं, ये आंकड़े बढ़ भी रहे हैं, तो ये लोग इसका फ़ायदा भी उठा रहे हैं। बिजली बिल हाफ की बात कर लेते हैं कि एक, एक मानक बना के रखा कि 400 यूनिट तक की जो बिजली होगी आप उतना यूज़ कीजिए, आपका बिजली बिल आधा कर दिया जाएगा। अब सवाल ये था कि ये 400 यूनिट ही क्यों लिया गया? क्योंकि पूरे प्रदेश में अगर हम बात करते हैं तो छिहत्तर दशमलव सात छः प्रतिशत जो क्षेत्र है वो ग्रामीण क्षेत्र है, ये ग्रामीण लोग निवास करते हैं और इनकी जो रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें होती हैं बिजली के लिए, ये कितना भी कर लें ये 400 यूनिट के ऊपर जा ही नहीं पाती। इसीलिए उनके लिए उनको नज़र पे रख, ध्यान में रखते हुए इस बिजली बिल को बोला कि 400 यूनिट तक हम उसको आधा कर देंगे। और अभी तक 42 लाख परिवारों ने, उपभोक्ताओं ने बिजली बिल का लाभ लिया हुआ है। अब जो कहते हैं कि नहीं हुआ बिजली बिल हाफ, तो मैं उनको जागरूक करना चाहता हूँ कि आपके पास मोबाइल है, आपके पास आपका बिजली बिल भी आता होगा, बिजली बिल निकालिए, अब तो वो हिंदी में भी आता है, तो वहाँ पर लिखा रहता है कि आपने पिछले साढ़े चार सालों में कितना लाभ ले चुका है और आपने कितनी बिजली बिल बचा चुके हैं। तो अब तक तीन हज़ार सात सौ सड़सठ करोड़ रुपए की बचत आपको दी जा चुकी है। किसान न्याय योजना की बात करते हैं, भूमिहीन किसान की बात करते हैं, मजदूर की बात करते हैं, तो पैसे उनकी जेब में आ रहे हैं। बिजली बिल हाफ की बात करते हैं तो वो पैसे जो जेब में आ चुके हैं वो पैसे बच रहे हैं। अब बचे पैसे का आप क्या करोगे? बचे पैसे को अपने परिवार के लिए, अपने माता पिता के लिए, अपने बच्चों के लिए, कहीं ना कहीं उनकी बेहतरी के लिए आप खर्च करोगे। तो इस तरह का सर्वांगीण विकास की बात हो रहा है। और अगर योजना की जैसे आपने बात करी हुई है तो आप chattisgarh एक ऐसा प्रदेश है जहाँ पर राम राज्य की जो परिकल्पना है वो सत्य होती नज़र आती है। हमने राम वन गमन पथ बना के रखा हुआ है, 2360 किलोमीटर का राम वन गमन पथ बना के रखा हुआ है, ताकि हमारे देश प्रदेश के जो युवा हैं वो समझ सके कि वो राम के पद चिन्ह पर चलें और राम के पद चिन्ह पर चलकर वो आपसी जो एक जो आपसे जो प्रेम है, जो सुरक्षा है, जो मेल जोल है, वो कैसे बरकरार रखें। जो वास्तविक रूप से जो राम के पथ पर चलना था वो आपको chattisgarh में ही देखने को मिल सकता है, क्योंकि हमने, क्योंकि आपको पता है कि chattisgarh में जो राम भगवान के साथ साथ भांचा भी कहे जाते हैं, हमारे भांचा भी हैं, वनवास का समय यहाँ पर बहुत सारा उन्होंने गुजारा हुआ है। तो उसी चीज़ों को साकार करते हुए यहाँ पर उन चिन्हों को, उन जगहों को लोकेट किया और वहाँ पर हमने उसका विकास किया। और एक राम वन गमन पथ की बात करें तो वो कोरिया से लेके सुकमा तक उसका निर्माण किया गया है।
ये तो एक मैं थोड़ा रोकना चाहूँगा।
जी।
युवाओं के लिए बेरोज़गारी, जो आपने बेरोज़गारी की बात हुई, शिक्षा के बारे में आपने बहुत मुखर होकर बताया, पर जो युवाओं के लिए जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार दिलाने के लिए किस प्रकार से प्रयास किए जा रहे हैं शासन की ओर से?
जी। जी। सरकारी नौकरियां आप देख ही रहे हैं, पिटारा खुल चुका है, चाहे आप सहकारिता की भर्ती देखें अभी आई हुई हैं, एग्रीकल्चर क्षेत्र में बात करें, व्यापम के मामले में बात करते हैं तो बहुत सारी भर्तियां उसमें निकली हुई हैं, चाहे आप मंडी निरीक्षक की बात करें, महिला पर्यवेक्षक की बात करें, तो तमाम एग्ज़ाम भी हो रहे हैं। मैं बताना चाहूँगा कि अब जब एग्ज़ाम तो हो रहे हैं तो बच्चे इसमें प्रवेश करेंगे करेंगे साथ में। अब जब आप एक बच्चे के लिए जब वो एग्ज़ाम की तैयारी करता है तो एक उसकी एग्ज़ाम की फ़ीस एक बहुत बड़ा भार हो जाता है। तो लाखों बच्चे हमारे प्रदेश में जो हैं वो एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं और एग्ज़ाम में बैठते हैं। तो उन सभी बच्चों के लिए उनको आर्थिक भार ना हो झेलना पड़े, इसीलिए माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने घोषणा की थी आज से डेढ़ से दो साल पहले कि जो भी सरकारी एग्ज़ाम होंगे, chattisgarh पीएससी के द्वारा लिया जाने वाला एग्ज़ाम, chattisgarh व्यापम के द्वारा लिया जाने वाला एग्ज़ाम, इन सभी एग्ज़ाम की जो एग्ज़ाम शुल्क होती है इसको माफ़ कर दिया गया, ताकि कोई भी बच्चा एग्ज़ाम में बैठने के पहले ये ना सोचे कि तैयारी तो हो चुकी है लेकिन एग्ज़ाम में बैठने की फ़ीस कहाँ से लेकर आऊँगा। तो उस चीज़ों को भी यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया और बहुत सारी भर्तियाँ निकल कर आ रही हैं। आपने देखा होगा शिक्षक भर्ती के समय पर 10 से बारह हज़ार पोस्ट निकली हुई थी। यहाँ पर सभी लोगों ने, महिलाओं ने खासकर बहुत ज़्यादा भाग लिया और रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पे एक बहुत ज़्यादा एक बढ़िया सा साइकिल चल रहा है एग्ज़ाम का। और अगर हम बात करते हैं प्राइवेट सेक्टर की, तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं तो इंडस्ट्रियल जो पॉलिसी आती है जो 2019 से 2024 तक चलने वाली है, इसके माध्यम से भी हम एक लाख से ज़्यादा नौकरी यहाँ पर युवाओं को दे रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर 3007 औद्योगिक इकाइयाँ खुल चुकी हैं और आगे भी बहुत सारे एमओयू साइन किए जा चुके हैं, जिसके माध्यम से आने वाले समय पे पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा निवेश किया जाएगा, जिससे कई लाख नौकरियाँ भी हमारे प्रदेश में उत्पन्न होगी। इसलिए तो बेरोजगारी दर हमारा कम है।
ये तो बात हुई कांग्रेस की और उनकी नीतियों की। कुछ दिनों पहले गृह मंत्री आए थे अमित शाह, उन्होंने आरोप पत्र दिया हुआ है, शायद आपने पढ़ा भी होगा, उसे किस प्रकार से देखते हैं?
जी। पढ़ा तो मैं पढ़ा यूँ कि मतलब वो मैंने कुछ देर पहले ही देखा उस चीज़ को और ला के रखा भी है। तो जैसे अमित शाह जी आते हैं, वो अब कब आते हैं और कब चले जाते हैं पता नहीं, बहुत डार्क रहता है, सबका सीक्रेट रहता है। तो ये आरोप पत्र जो लगा रहे हैं, मैं मैंने देखा अभी सरसरी निगाहों से, तो मैं अब जब बात हो ही रही है तो मैं इसके बारे में बिल्कुल आपके सामने बता दूँ कि जो आरोप लगाया जा रहा है, जब आपके सामने कोई चीज़ें नहीं होती है ना कि आप देखिए डेवलपमेंट की बात करते हैं, विकास की अगर हम बात करते हैं तो समाज के अंदर पे ना एक अगर हम हर तबके को देखते हैं तो एक पिरामिड बन जाता है। उस पिरामिड के जो बेस होता है, उस बेस में जो लोग रहते हैं वो सबसे कमज़ोर वर्ग रहता है। और उस पिरामिड के सबसे टॉप में देखें वो बहुत पॉइंटेड वाला पार्ट रहता है, वहाँ पर उच्च वर्ग रहता है। हमारी जो नीति होती है, कांग्रेस की जो नीति होती है, वो हमेशा बेस पर आधार को फोकस करके उनके विकास की बात करती है। इसीलिए तो हमारे प्रदेश की अगर हम बात करते हैं तो जो पैसा जो आ रहा है वो किसान की जेब में जा रहा है, किसान जो हो रहा है वो समृद्ध हो रहा है। और जब किसान के पास पैसा आएगा, इसका मतलब कि वो किसान की जेब में आएगा तो किसान उसको खर्च करने के लिए कहाँ जाएगा? मार्केट जाएगा, बाज़ार में जाएगा और वो ख़रीदारी करेगा और यही पैसा बढ़ के फिर ऊपर जाएगा और इससे पूरे सर्वांगीण विकास आप देख सकते हैं। क्योंकि मैंने इसमें से पढ़ा था, इसलिए मैंने इस बात को यहाँ पर लेकर आया। और इसमें पहला पॉइंट जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है जन घोषणा पत्र पर धोखा। chattisgarh मात्र एक ऐसा राज्य है, अभी के अगर परिप्रेक्ष्य बात करते हैं, जिसने जितनी भी घोषणा करी थी वो घोषणाओं को समय से पहले ही पूरा कर दिया। यहाँ पे एक लीक चीज़ लिखी हुई, परेशान किसान, ये सिर्फ किताबों पर ही सीमित रह पाएगा क्योंकि काले अक्षर में लिखा गया हुआ है। और अगर आप प्रदेश में जाते हैं, घूमते हैं, आप स्वयं किसानों के पास चले जाइए। एक आम इंसान के तौर पर अगर आप किसान के पास जाते हैं, किसान से पूछते हैं कि आप क्या महसूस करते हैं, तो मात्र chattisgarh का वो किसान है जो सबसे खुश है, क्योंकि समर्थन मूल्य सबसे ज़्यादा यहीं पर दिया जा रहा है। पहले एक एकड़ ज़मीन पर पंद्रह क्विंटल आप धान बेच सकते थे, लेकिन अब उसको बढ़ाकर बीस कर दिया गया है। समर्थन मूल्य दो हज़ार छः सौ चालीस, पच्चीस सौ का वादा था, लेकिन दो हज़ार छः सौ चालीस कर दिया गया और आने वाले समय पे इसको और उसमें और वृद्धि आपको देखने को मिल सकती है। तो मुझे लगता नहीं किसी भी एंगल से कि किसान परेशान है, बल्कि उल्टा है कि किसान सबसे ज़्यादा खुश कहाँ पर है तो वो मात्र chattisgarh की ही नाम लेगा। हर प्रदेश के किसान की अगर आप बात करें तो उसको chattisgarh के किसान से थोड़ी सी मेरे ख्याल से जलन भावना भी हो सकती है, क्योंकि बहुत खुश है यहाँ पर किसान।
मतलब आप मानते हैं कि आरोप पत्र जो है बीजेपी ने जो लगाए हैं इल्ज़ाम वो गलत है?
वो वाहियात है सर, मैं क्या बताऊं आपको, अगर मैं एक एक पन्ने खंगालूंगा ना तो फिर मैं आपको बहुत सारे तथ्य बता सकता हूँ। तेंदू पत्ता खरीदी में घोटाले की बात करते हैं। तेंदू पत्ता जब हमने सरकार, जब हमने जब हमने कैंपेन किया था, हमने वादा किया था, घोषणा पत्र की बात करूं कि हम तेंदू पत्ता पर जो समर्थन मूल्य है उसकी वृद्धि करेंगे, तो उस समय तेंदू पत्ता में समर्थन मूल्य था दो हज़ार पाँच सौ रुपये और आज वो बढ़कर हो चुका है चार हज़ार रुपये।
तो इससे आप 2870 करोड़ रुपए का भुगतान किया जा चुका है इन चीज़ों पे, मतलब कई लोगों को फ़ायदा मिल रहा है। और साथ साथ में तेंदूपत्ता संग्राहकों के लिए भी बहुत सारी स्वास्थ्य लाभ योजना भी लेकर आई गई है, ताकि अगर संग्रहण के दौर पे अगर कोई समस्या होती है, कोई अनहोनी होती है, तो उस अनहोनी के होने की वजह से भी उन परिवार को कोई आर्थिक संकट ना आए, इसके लिए भी उनको आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। अब अगर बात करिएगा कि 2018 के पहले समर्थन मूल्य की तो बात करें तो जो लघु वनोपज होते हैं, मात्र सात लघु वनोपजों पर समर्थन मूल्य मिलता था। तो आप समझिए, अगर कोई व्यक्ति आपसे कितना भी प्रेम कर ले तो वो सात लघु वनोपजों को बढ़ाकर दस या बारह ही कर सकता था। लेकिन chattisgarh प्रदेश के जो मुखिया माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, उन्होंने सात से बढ़ाकर पैंसठ कर दिया। आज chattisgarh प्रदेश में पैंसठ लघु वनोपजों पर समर्थन मूल्य दिया जाता है, जो पूरे देश की अगर बात करें तो तीन चौथाई जो लघु वनोपज का समर्थन मूल्य जो दिया जाता है वो यहीं से chattisgarh से ही दिया जाता है। तो ये हमारी उपलब्धि है और ये विकास हो रहा है हमारे समाज के सबसे निम्न स्तर के जो वहाँ पर जो लोग हैं, जो कि एक जो किसान हैं, जो पॉवर्टी लाइन के नीचे आ जाते हैं, उन सभी के लिए स्वास्थ्य सहायता की बात करें तो आप शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना देख सकते हैं, हाट बाजार क्लिनिक योजना देख सकते हैं, जहाँ पर सवा सवा करोड़ लोग लाभ ले रहे हैं। और एक बहुत ही उम्दा चीज़ महिलाओं की अगर बात करते हैं, क्योंकि महिला का सम्मान करना हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है, जिसमें शायद बहुत लोग विफल हो जाते हैं। इस घोषणा पत्र में जो लिखने वाले लोग हैं शायद वो इस बात को समझ सकते हैं, क्योंकि उनमें ऐसी चीज़ें नहीं हो सकती कि सम्मान महिला कैसे किया जाता है कि जो माताएँ और बहनें, जो बालिकाएँ जो होती हैं, जो संकोच करती हैं अपनी बीमारी को बताने के लिए पुरुष डॉक्टर के सामने, तो उनके उस तकलीफ़ को समझते हुए हमारे प्रदेश के मुखिया ने, हमारे प्रदेश की सरकार ने क्या किया कि एक बहुत ही बढ़िया सौगात दी। इसका नाम दिया गया दाई दीदी क्लिनिक, जहाँ पर एक मोबाइल वैन आपके पास आएगी, एंबुलेंस आपके पास आएगी, जहाँ पर डॉक्टर महिला होंगी, स्टाफ महिला होंगे, जांच करने वाले महिला होंगे, दवाई देने वाली महिला होंगी, ताकि हमारी माताएं बहनें जाकर निसंकोच अपनी बातों को वहाँ पर रख सके और अपनी बीमारी का इलाज वहाँ पर बेहतर तरीके से करा सके। एक लाख पचास हज़ार महिलाएँ इससे अभी तक लाभ ले चुकी हैं।
ये तो बात रही बीते हुए शासनकाल की। अब अगर चुनाव के टाइम फिर से शासन कांग्रेस पार्टी के बन के आता है तो क्या पॉइंट ऑफ व्यू होगा विकास को लेकर?
मैं आपके सवाल में बदल, ये बदलता हूँ कि आता है वाली बात ही नहीं है, वो तो आना ही है, तय है, बल्कि और मजबूती से हम आने वाले हैं। आ, हमने तो बोला हुआ है आपकी बार पचहत्तर पार, लेकिन सिर्फ बोलने के लिए रखा हुआ है, हम नब्बे सीट पे इस बार काबिज हो जाएंगे, क्योंकि जिस तरह का कार्य हमारे प्रदेश की सरकार जो किया है अभी तक, इसी कार्य को और मजबूती से आगे लेके जाएंगे। और जिस तरीके से chattisgarh का नाम, chattisgarh का नाम जब आप पहले लेते होंगे 2018 के पहले अगर प्रदेश के बाहर जाके, तो अक्सर एक ही चीज़ सुनती सुनी होती थी कि शायद यहाँ पर नक्सल चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, ये है वो है, तो वो नाम कहीं ना कहीं छुप जाता था chattisgarh का। लेकिन आज एक chattisgarh का रहने वाला व्यक्ति अगर पूरे देश में कहीं पर भी रहता होगा तो वो गर्व से कह सकता है कि मैं chattisgarh का हूँ, क्योंकि chattisgarh इस तरह से डेवलप हो रहा है जितना हमारे साथ बने हुए राज्य डेवलप नहीं हो पा रहे हैं। तो उसका कारण क्या है कि पिछले साढ़े चार सालों सालों में हम लोगों ने chattisgarh को एक बहुत ही ऊंचे मुकाम पर पहुँचा दिया है। और जाहिर सी बात है कि आने वाले समय पर आप देखेंगे कि शिक्षा के क्षेत्र में जो आत्मानंद स्कूल है, अब वो कॉलेजेस में भी चले जा रहे हैं, महाविद्यालय खोलने वाले हैं, अंग्रेजी माध्यम के महाविद्यालय खोलने वाले हैं, ताकि उच्च शिक्षा के लिए भी हमारे लोगों को इधर उधर भटकना ना पड़े। आर्थिक सहायता, आर्थिक जो उनकी जो कमज़ोरी होती है उससे निपट निपटते हुए भी वो लोग वहाँ पर उसमें आगे बढ़ सकते हैं और आत्मानंद महाविद्यालय में अपनी उच्च शिक्षा को हासिल कर सकते हैं। युवाओं के रोज़गार की बात करें, एक वो समय भी आपको देखने को मिलेगा प्रदेश में कि जो बेरोज़गारी दर है वो अपने सबसे निम्न स्तर पर आ जाएगा और chattisgarh उसमें टॉप कर जाएगा कि बेरोज़गारी दर के अंदर पे chattisgarh अभी भी टॉप में है और काबिज़ रहेगा हमेशा के लिए। किसानों की बात करते हैं तो ग्रामीण क्षेत्र में इतना बेहतरीन विकास हो जाएगा, क्योंकि आप अगर देखें ग्रामीण क्षेत्र में और शहरी क्षेत्र में फ़र्क आपको देखने को मिलता है उद्योगों का। तो गौठान बने हुए हैं, मैं अब यहाँ तो हम गए ही नहीं है, क्योंकि ये ऐसी उम्दा चीज़ें हैं कि शायद इसकी जो रिसर्च है वो वो लोग भी कर रहे हैं जो हमारा विरोध करने आते हैं कि गौठान एक ऐसी योजना है, आपकी गोधन न्याय योजना एक ऐसी योजना बन के रखी हुई है कि chattisgarh में जो चीज़ हुई है वो पूरे देश में, पूरे विदेश में नहीं होती है कि रूरल इकोनॉमी से भी आप प्रदेश की तरक्की कर सकते हैं। जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था होती है, अगर आपने वो सुदृढ़ कर दिया तो पूरे देश में आप अव्वल नंबर पर आ सकते हैं। ये हमने देखा गोबर और गौमूत्र खरीदने के बाद भी कि पार्लियामेंट्री कमेटी सेंट्रल की और उत्तर प्रदेश की जो कमिटीज़ हैं वो यहाँ पर आकर रिसर्च करते हैं। जिस गुजरात मॉडल को एक डंका बजाया जाता था पहले, जो एक बबल था, एक बुलबुला था जो फूट चुका है, वहाँ के लोग आके यहाँ पर रिसर्च करते हैं कि योजना इतना बेहतर कार्य कर कैसे रही है। इसी को आगे ले जाते हुए आ रहा है रूरल इंडस्ट्रियल पार्क, जिसको आप अगर देखेंगे घूम घूम के तो गौठानों पर रूरल इंडस्ट्रियल पार्क की स्थापना हो चुकी है और ग्रामीण क्षेत्रों में भी आपको इंडस्ट्री दिखाई देगी। ग्रामीण क्षेत्रों में आपको सिर्फ किसान नज़र नहीं आएंगे, ग्रामीण क्षेत्र में आपको उद्योगपति भी नज़र आने वाले हैं, बिजनेस पर्सन नज़र आने वाले हैं, जहाँ की माताएं, बहनें और किसान भी अब वहाँ पर युवाओं को रोज़गार देंगे। ऐसा वक्त आएगा कि शायद शहर से लोग गांव में रोज़गार के लिए चले जाएं क्योंकि वहाँ पर इंडस्ट्रीज डेवलप हो रही हैं। तो ये सब चीज़ें आपको chattisgarh प्रदेश के अंदर पे ही संभव होती हुई नजर आएगी।
एक आखिरी सवाल आपसे, आप durg में ही रहते हैं, durg में किस प्रकार से विकास कार्य देखते हैं पिछले चार सालों से जो किया वो?
जी। तो वो तो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप देखें तो आपको हर तरफ से, अगर आप रास्तों की बात करें, अगर आप सुरक्षा की बात करें, अगर आप रंग रोगन की बात करें, अगर आप तमाम चीज़ों की बात करते हैं, जो durg है वो अपने आप में एक विकास का एक मॉडल बन के तैयार हो चुका है। सिर्फ durg ही नहीं, पूरे chattisgarh का हर जो क्षेत्र है, हर जो विधानसभा है आपको नज़र आती होगी, नब्बे विधानसभा में आपको उत्कृष्ट कार्य होता हुआ नज़र आ रहा होगा।
हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ आरिफ खान, bhilai के वैशाली नगर से प्रोफेशनल कांग्रेस के उपाध्यक्ष हैं, जिन्होंने अपनी शासन की योजनाओं को बड़ी मुखर तरीके से हमारे सामने रखा। आने वाले समय में आपको और भी कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करवाते रहेंगे, जो आने वाले विकास कार्य और बीते हुए समय के विकास कार्यों के बारे में बताए रहेंगे। बने रहिए ACN news के साथ। धन्यवाद।